हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। Date है आज की 25 मई 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News discussion के अंदर। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हो यूपीएससी का रिजल्ट आया है एंड हमारी OnlyIAS community member से आप देख सकते हो कि टॉप 10 के अंदर हमें 5 कैंडिडेट्स देखने को मिले हैं एंड ओवरऑल 250 प्लस सिलेक्शन हमारी टीम की तरफ से यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो आप सभी को बहुत बहुत मुबारक इस बात की। एंड देखो, पिछले कुछ दिनों के अंदर मेरी बहुत सारे टॉपर से बात हुई है एंड मल्टीपल टॉपर्स ने, आप चाहे बात कर लीजिए एडिटोरियल डिस्कशन की बात कर लीजिए, प्रीलिम बूस्टर जो हम डेली करते ही हैं, इन सभी की बहुत ज़्यादा चर्चा करी है कि कैसे एडिटोरियल डिस्कशन उनको हेल्प किया अपने मेन आंसर राइटिंग के अंदर, इंटरव्यूज़ के अंदर भी in fact, and similarly prelim booster भी उनको बहुत हेल्प किया है। इनफैक्ट कल ही मैं, आप जानते हो, ऑल इंडिया रैंक 146 से बात कर रहा था, तब भी उन्होंने ये बात करी मेरे से कि अलग अलग चीज़ें, प्रहार उड़ान उन्होंने उनको काफ़ी हेल्प करा एंड साथ ही साथ ऑल इंडिया रैंक 898 हो गया, ठीक है, all India rank I think 86 था उनका। उन सभी से भी मैं कंसिस्टेंटली टच में हूँ, तो सब लोग बता रहे हैं कि कैसे अलग अलग रिसोर्सेज को उन्होंने हेल्प किया। तो मेक श्योर आप भी इन सभी रिसोर्सेज को फॉलो करते रहिए, क्योंकि बहुत सारे टॉपर्स को इन्होंने हेल्प करी है and I am very sure आपको भी अपने एग्जाम को क्रैक करने में हेल्प करेगा। साथ ही साथ कल मैंने आपको इनकी थोड़ी शॉर्ट वीडियो भी दिखाई थी, आने वाले दिनों में इनकी कंप्लीट वीडियो भी आएगी। इन्होंने कैसे बताया कि जो different prelims marathon revision videos आती हैं उनको उन्होंने यूज़ किया एंड उनको प्रीलिम्स में हेल्प कर हुई इन पर्टिकुलर लेक्चर से। तो आप भी इनका यूज़ कीजिए। इनफैक्ट कल ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी का लेक्चर भी आया है यहाँ पे हमारे चैनल के ऊपर, आप यहाँ पे लाइव सेक्शन में जाके देख सकते हो। तो आप सभी ने उसको बहुत पसंद किया। आई एम वेरी श्योर बाकी भी अगर आपका कुछ वीक एरिया है आप उनको भी यहाँ पे लेक्चर्स को जाके देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का आपका होमवर्क रहेगा with regards to previous year question 2022 का। यहाँ पर पॉलिटी का क्वेश्चन है, बट एक ईजी क्वेश्चन है। देखो, पॉलिटी के रिगार्डिंग आप ध्यान में रखना कि जनरली जो ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं ना, थोड़े ईजी ही आते हैं। तो अगर आपने लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ी है, आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी अच्छी है, तो आप यहाँ पर बहुत अच्छा एक स्कोर कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड टॉपिक एक डिस्कस कर लेते हैं with regards to Harris Park. अब आप जानते हो हमारे प्रधानमंत्री जी पहले वो जापान गए विजिट करने, ठीक है ना, वहाँ जी सेवन की मीटिंग थी। उसके बाद उन्होंने पीएनजी, जिसके बारे में हमने मल्टीपल टाइम डिस्कशन किया, एंड लास्टली वो गए ऑस्ट्रेलिया। अब ऑस्ट्रेलिया के अंदर ना, सिडनी के अंदर आपको एक पार्क देखने को मिलेगा। इस पार्क का नाम क्या था? Harris park. अब इस पर्टिकुलर पार्क को रीनेम कर दिया गया है लिटिल इंडिया के नाम से इस पर्टिकुलर विजिट के दौरान। देखो, प्रधानमंत्री जी ने ना इस पर्टिकुलर विजिट में काफ़ी हाईलाइट किया कि जो इंडियन कम्युनिटी है जो ऑस्ट्रेलिया में रहती है उनका क्या-क्या रोल है, ठीक है। एंड इवन अगर मैं बात करूं सिडनी के अंदर एक एरिया है पैरामेटा नाम से, तो वहां पर जो हैरिस पार्क था उसको रीनेम कर दिया गया। वो इंडियन डायस्पोरा, जो इंडिया के लोग, इंडिया के रूट्स के साथ जुड़े हुए जो लोग हैं पर रहते वो ऑस्ट्रेलिया में अंदर हैं, तो वहां पर उनकी अच्छी खासी तादाद हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इवन अगर आप नोटिस करोगे ना तो इंडिया से बहुत सारे लोग यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये एरिया जो है ना, हैरिस पार्क वाला जो एरिया हुआ करता था, जिसको अब लिटिल इंडिया बोला जाता है, यहाँ पर आपको इंडिया के रिगार्डिंग जो खाना है, इंडिया का फूड हो गया, इंडिया के जो बिजनेसेस हो गए, ठीक है ना, तो ये इंडिया का कल्चर हो गया, ये बहुत ही कॉमनली आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा कि इसके यहाँ पे इंडियन कम्युनिटी काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये सिडनी के अंदर एक छोटा सा सबर्ब एरिया है। साथ ही साथ यहाँ पे ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडियंस ही आपको देखने को मिलेंगे, आपको चाइना के लोग, ग्रीस, इटली, लेबनान के भी लोग यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। 2021 में वहाँ पे सेंसस हुआ था, उसमें पाया गया कि यहाँ पर जितने रेजिडेंट थे 5000 के करीब करीब, उनमें से 45% के नियरली इंडियन रूट्स हमें देखने को मिले थे। और ऐसा नहीं था कि ये नाम पहली बार प्रपोज किया गया था, नहीं, 2015 में भी पहले ये प्रपोज हो चुका है, पर अब फाइनली इसको यहाँ पे रीनेम कर दिया गया है। इसके अलावा देखो थोड़ा मैं अगर और बताऊँ ना, तो जो प्रधानमंत्री जी का विजिट था काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा। देखो वैसे तो क्वाड की यहाँ पे मीटिंग होनी थी, आप सभी जानते हो ना कि इंडिया, ठीक है, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये चार कंट्रीज आती हैं क्वाड के अंदर। बट यूएस में थोड़ा इश्यूज चल रहे हैं with regards to the debt crisis, तो डेट सीलिंग की वजह से तो ये क्वाड का समिट तो नहीं हो पाया, पर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पे मीटिंग हमें देखने को मिली। और यहाँ पर भी ना इन्होंने अपनी इकोनॉमिक कॉपरेशन को बढ़ाने के लिए एक माइग्रेशन डील की भी बात करी। सर किसने बात करी, मतलब इन्होंने अनाउंस करा बेसिकली, किसने, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। अब देखो आप नोटिस करो कि ये माइग्रेशन डील क्यों हुई होगी आखिर। आप जानते हो ना कि इंडिया से बहुत सारे लोग हमें ऑस्ट्रेलिया में जाते हुए देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का जो रिलेशनशिप है काफ़ी एक मेजर ट्रस्ट के बीच में बना हुआ है। और इंडियन कम्युनिटी जो है ना, जो ऑस्ट्रेलिया में रहती है, ये दोनों कंट्रीज में अच्छे रिलेशनशिप्स लाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कहीं ना कहीं जो लोग यहाँ से जाते हैं उनको थोड़ा सुविधा हो पाए, बहुत सारे स्टूडेंट्स हो गया, बहुत सारे रिसर्चर्स हो गया, बहुत सारे बिजनेस के लोग हो गया, वो अक्सर यहाँ पे जाते रहते हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पे ये माइग्रेशन डील यहाँ पे अनाउंस हुई है बिटवीन इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया, तो आप इसको भी ध्यान में रखिएगा। इनफैक्ट ना एक स्कीम भी है मेट्स के नाम से, ठीक है, जिसको फाइनलाइज किया गया है। मेट्स क्या है, M A T E S. M A T E S का मीनिंग होता है mobility arrangement for talented early professional schemes, ठीक है। ये स्पेसिफिकली इंडिया के लिए क्रिएट करी गई है ताकि इंडिया के जो प्रोफेशनल्स हैं, अर्ली प्रोफेशनल्स हैं जो, उनके लिए मोबिलिटी मतलब माइग्रेशन या कह लो कि movement, rather I should say migration की जगह जो मूवमेंट है वो थोड़ा आसान हो पाए। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं with regards to India and Australia. और हैरिस पार्क और जो उसका नाम रखा गया है लिटिल इंडिया, आप इसको भी ध्यान में रखोगे। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is justice G Rohini commission. अभी देखो एक आरटीआई थी, ठीक है, तो आरटीआई आप जानते हो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पर ना आरटीआई में पूछा गया कि ये जो जस्टिस जी रोहिणी कमीशन था, इसके रिगार्डिंग कहाँ कहाँ पे कितना पैसा खर्च हुआ, इन लोगों की जो यहाँ पर इस कमीशन के अंदर जो लोग थे उनकी कितनी सैलरीज थी, साथ ही साथ कितने ऑफिस एक्सपेंडिचर कितना हुआ, तो इसके रिगार्डिंग आरटीआई डाली गई। तो उस आरटीआई के अंदर ना एक बात आई कि ऑफिस एक्सपेंडिचर कितना हुआ, ये यहाँ पर हमारे पास 2021 का तो रिकॉर्ड है, पर 2021 के बाद कितना खर्चा हुआ यहाँ पे, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो इस वजह से justice G Rohini commission news में आ गया। मैं समझाता हूँ कि जस्टिस जी रोहिणी कमीशन आखिर है क्या। देखो, इसको जो जस्टिस जी रोहिणी कमीशन है ना, इसको बनाया गया था कब, मतलब आज से 6-7 साल हो गए हैं, नियरली 2017 के अराउंड इसको यहाँ पे बनाया गया था, ठीक है। तो पर सर इसको बनाया क्यों गया था, देखो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर बात हो रही है कि ओबीसी के रिगार्डिंग, तो पहली बात तो आपको ध्यान में रखना है क्या, अदर बैकवर्ड क्लासेस की यहाँ पे बात हो रही है। थोड़ा समझते हैं इसको। दरअसल में आप नोटिस करना, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। अब अगर आप जाओगे मंडल कमीशन के अंदर, ठीक है ना, ठीक है, तो उसके अंतर्गत आप क्या जानते हो, उसके अंदर जानते हो कि जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई तो 1979 में रिपोर्ट के हिसाब से फिर बाद में इंप्लीमेंट किया गया इसको बोल दो, उसमें बताया गया था क्या कि 27% जो सीट्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस और पीएसयूज के अंदर कहीं ना कहीं हम रिजर्व करना चाहिए, है कि नहीं, ओबीसीज के रिगार्डिंग, ठीक है। बाद में जब बाद में इसको इंप्लीमेंट किया गया नियर 10-11 साल बाद, तो काफ़ी यहाँ पे आ, काफ़ी डिस्कशंस हुए थे उसके ऊपर। तो ये बात आप जानते हो कि 27% अच्छा रिजर्वेशन है ओबीसीज के रिगार्डिंग, पर क्या ये बेनिफिट्स जो मिलते हैं, जो अदर बैकवर्ड क्लासेस को कहीं ना कहीं आप बेनिफिट्स देखने को मिलते हो, क्या ये इक्वली मिलते हैं? मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। दरअसल में है क्या ना कि अगर आप नोटिस करोगे, अब ओबीसी में भी ना सब लोग ऐसा नहीं है कि सब लोग ही बहुत बैकवर्ड हैं, नहीं, कुछ ओबीसी में हो सकता है कुछ कम बैकवर्ड है, कुछ ज़्यादा बैकवर्ड है, ऐसा हो सकता है ना, बिल्कुल। और इनफैक्ट ऐसा ही है। अगर मैं आपको डेटा के हिसाब से बताऊं ना, तो ऐसा देखा गया है कि हाँ, हमने जो रिजर्वेशन दे तो दी 27% की, पर इसमें से जो 97% जॉब्स है ना, वो सिर्फ और सिर्फ 25% इनकी सब कास्ट, मतलब कहने का मतलब अदर बैकवर्ड क्लासेस के अंदर भी तो डिफरेंट डिफरेंट कास्ट है ना, उसमें से मान लो जो 25% सब कास्ट है ना, उन्हीं के पास 97% जॉब्स जा रही हैं। तो बाकी के 75% जो कहीं ना कहीं कास्ट के थे, उनको तो बहुत ही कम बेनिफिट मिल रहा है यहाँ पे, है कि नहीं। एंड साथ में अगर आप नोटिस करोगे तो 10 ओबीसी कम्युनिटीज ऐसी हैं जिनको नियरली 25% जॉब्स का यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। है हमारे पास देखो कितनी हजारों ही, ठीक है ना, यहाँ पर जितने हमारे पास कम्युनिटीज हैं उनमें से सिर्फ 10 कम्युनिटीज को ही कहीं ना कहीं 25% जॉब्स का मिल रहा है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ? इसका मीनिंग ये हुआ कि ओबीसी रिजर्वेशन हमने दे जरूर दिया, पर उसके फायदे कुछ पर्टिकुलर कास्ट को मिले, बाकियों को तो मिले ही नहीं उसके फायदे, है कि नहीं। तो यहाँ पर जो जस्टिस जी रोहिणी कमीशन है ना, दरअसल में ओबीसी को क्या कर रही है, ओबीसी को सब कैटेगराइजेशन करने की बात है। सब कैटेगराइजेशन के बेसिस पे क्या होगा, कुछ ऐसी कम्युनिटीज होंगी जहां पर क्या होगा कि जिनको ज्यादा बेनिफिट की रिक्वायरमेंट है उनको हम अकॉर्डिंगली।
तो अगर हम ओबीसीज के अंदर सब कैटेगराइजेशन कर देंगे ना, कहीं ना कहीं हम ऐसा इंश्योर कर पाएंगे कि जो कम्युनिटीज़ को बेनिफिट नहीं मिल रहा था उनको हम बेनिफिट यहाँ पे दे पाएँ। तो इसीलिए इसको बनाया गया था ताकि ये देख पाएँ, इस डेटा को एनालाइज कर पाएँ एंड वो जो 3000 के करीब की ओबीसी कास्ट है उनको सब कैटेगराइज करें एंड उनके हिसाब से इस 27% में कितना किसको मिलेगा इसको यहाँ पर अकॉर्डिंगली रिकमेंड कर पाएँ। ये था जस्टिस जी रोहिणी कमीशन। तो बनाया 2017 में था, आप जानते हो आर्टिकल 340, ठीक है ना, उसके अंतर्गत हमने प्रेसिडेंट साहब के द्वारा इसको फॉर्मेशन किया गया था ताकि कहीं ना कहीं हम जो अदर बैकवर्ड क्लासेस के रिगार्डिंग जो इश्यूज हैं हम उनको यहाँ पे सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। तो 4 मेंबर का कमीशन है। ऑल्दो देखो इसको बनाया 2017 में था, कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट किया गया था कि जल्दी ही इसका आ जाएगा, पर मल्टीपल टाइम्स इसको एक्सटेंशंस दी गई हैं, ठीक है ना, और 6 साल हो गए हैं हमें इस पर्टिकुलर, अ, कमीशन को वर्क करते हुए, राइट। आगे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is NPR, national population register. देखो इसके रिगार्डिंग भी बार-बार चीज़ें न्यूज़ में आती रहती हैं। तो अभी क्या बात करी गई है कि अगर मान लो कोई सिटीजन्स सेंसस को खुद फिल करना चाहते हैं, ठीक है ना, मतलब जो सेंसस वाला फॉर्म होता है ना उसके अंदर अपना मतलब गवर्नमेंट जो वाले लोग हैं वो नहीं फिल करके रेदर देन आप अपने आप उसको अपडेट करना चाहते हो, तो पहले उनको क्या करना पड़ेगा, अपनी एनपीआर डिटेल्स ऑनलाइन फिल करनी पड़ेंगी, ठीक है ना, उनको अपडेट करना पड़ेगा, उसके बाद आप अपने हिसाब से उसको ये चीज़ कर सकते हो, राइट टू फिल आपके पास आ जाएगा। तो सेंसस 2021 में होना था, आप सभी जानते हो, पर पहले कोविड नाइन्टीन की वजह से उसको फिर हमने कहीं ना कहीं इनडेफिनेटली उसको एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सेल्फ एनुमरेट की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप खुद उसको आप डाल पाओ, और ये पहला डिजिटल सेंसस होने जा रहा है जहां पर इस तरह की आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी गई है। तो इसको दो फेजेस में कंडक्ट किया जाएगा इस पर्टिकुलर सेंसस को। पहला फेज होगा जहां पर हाउसिंग सेंसस होगा, ठीक है ना, और यहीं पर कहीं ना कहीं आपका एनपीआर भी अपडेट होगा। और दूसरा एक्चुअल में फेज होगा जो आपकी मेन फेज होगा, जहां पर पॉपुलेशन का आप नंबरिंग देखोगे, अलग-अलग डिटेल्स देखोगे सोशल एंड इकोनॉमिक पैरामीटर्स के ऊपर, तो ये चीजें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो ध्यान में रखना क्या है कि सेल्फ एनुमरेशन सिर्फ उन्हीं के लिए होगा, उन्हीं हाउस होल्ड्स के लिए जिन्होंने पहले ऑनलाइन अपडेट किया है अपने एनपीआर को। इस सेल्फ एनुमरेशन के टाइम पर यहाँ पर जब बात हो रही है तो आपका आधार या आपका मोबाइल नंबर ये कलेक्ट यहाँ पे किया ही किया जाएगा, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। अब थोड़ा एनपीआर के बारे में पढ़ लेते हैं, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर के बारे में। तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ पर ना पहली बात तो ये हम यहाँ पे, यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ सिटीजन्स की बात नहीं हो रही, ठीक है ना, यहाँ बात हो रही है रेजिडेंट्स की। और रेजिडेंट्स में भी generally we call it what, we call it as usual resident. कहने का मीनिंग क्या, कहने का मीनिंग ये है कि ये इस लिस्ट के अंदर उन लोगों का नाम होगा जो पिछले 6 महीने से या तो इंडिया में रह रहे हैं या फिर कहीं ना कहीं आने वाले 6 महीने या उससे ज़्यादा टाइम के लिए रहना चाहते हैं, ठीक है ना। मान लो अगर आप किसी जगह पे रह रहे हो 7-8 महीने से, मतलब 6 महीने से ज़्यादा होना चाहिए, या फिर आप आने वाले टाइम के अंदर 6 महीने या उससे ज़्यादा टाइम के लिए रहना चाहते हो, ये रजिस्टर उन लोगों का है। ध्यान रखना, यहाँ हम सिटीजन्स की बात नहीं कर रहे। हो सकता है ना कि कोई पर्सन किसी दूसरी कंट्री का सिटीजन हो पर वो यहाँ पर रह रहा हो, कुछ मान लो 1 साल से रह रहा हो, तो उसका नाम भी यहाँ पर एनपीआर के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ पर बात किसकी हो रही है, आपके यूजुअल रेजिडेंट्स की हो रही है, ना कि आपके सिटीजन्स की। तो ये बात आप ध्यान में रखोगे।
ठीक है, यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका मैरिटल स्टेटस हो गया, आपकी नेशनैलिटी हो गया, प्लेस ऑफ बर्थ हो गया, ये अलग अलग चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे यहाँ पे ठीक है ना, जो आपके सिटीजन्स नहीं बोलूंगा, ठीक है ना, यहाँ पे आपके सिटीजन्स तो होंगे ही होंगे। देखो आप, आप देखो अगर आप सिटीजन हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पे रेजिडेंट होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे सिटीजन्स की बात नहीं हो रही, यहाँ पे आपकी बात हो रही है यूजुअल रेजिडेंट्स की बात यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो थोड़ा इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है ना। तो जो यूजुअल रेजिडेंट होते हैं वो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएंगे। साथ में अगर आप नोटिस करो तो एनपीआर ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है, 2010 में भी हुआ था, 2015 में अपडेट हुआ और इसमें नियरली 119 करोड़ पीपल की यहाँ पे डिटेल्स ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद है। तो काम यही है यूजुअल रेजिडेंट का डेटा कलेक्ट करना। तो सिटीजन रूल्स 2003 हो गया, सिटीजनशिप एक्ट 1955 उसके अंतर्गत इसको प्रिपेयर किया गया है। तो हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स होता है ना, वो मेजर मिनिस्ट्री यहाँ पे हमें इसके रिगार्डिंग देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is IPSN, international pathogen surveillance network. Sir इसका मतलब क्या है? देखो पैथोजन तो आप जानते होंगे कि पैथोजन का मीनिंग क्या होता है। कहीं ना कहीं इससे होती है क्या, हमें अलग अलग तरह की डिजीजेस देखने को मिल जाती है। तो कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डिजीज को कॉज करते हैं, जैसे आपके कुछ वायरस हो गया, आपके कुछ बैक्टीरिया हो गया, या और भी जो कहीं ना कहीं डिजीजेस को कॉज करते हैं। अगर आप खुद सोचो कि ऐसे ऑर्गेनिज्म का जिससे हमें लगता है कि हाँ यार इससे डिजीज हो सकती हैं, उनका हम अच्छे से सर्वेलेंस करें, कहने का मतलब क्या, उनका जीनोमिक्स के साथ उनका देखें, ठीक है, जीनोम सीक्वेंसिंग वगैरह देखें या कि क्या क्या इनके रिगार्डिंग क्या इश्यूज हैं, क्या पॉसिबिलिटी है इनकी कि आने वाले टाइम के अंदर ये पूरी दुनिया के लिए कुछ एक मेजर खतरा बन सकते हैं। अगर हम इसका सर्वेलेंस करें तो आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं हम जो इस तरह के पेंडेमिक्स आते हैं या एपिडेमिक्स आते हैं हम उनको कंट्रोल कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे। एंड इसी वजह से हमें ये IPSN यहाँ देखने को मिल जाता है। तो ये इसको सर लॉन्च किसने किया है, ये इंटरनेशनल पैथोजन सर्वेलेंस नेटवर्क को? देखो इसको लॉन्च किया गया है WHO के द्वारा और ये ग्लोबल नेटवर्क की तरह काम करेगा ताकि कुछ जो भी इन्फेक्शन डिसीज होती हैं उससे हमें कितना खतरा हो सकता है कि वो कोई आने वाले टाइम के अंदर बड़ी बन जाए, तो ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत डिटेक्ट करी जाएंगी, ठीक है ना। तो यही बात है, पैथोजन जीनोमिक्स के थ्रू हम इसको यूज़ करेंगे, उसका थ्रेट एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, अलग अलग जगह से सैंपल्स, अलग अलग कंट्री से सैंपल्स लेंगे कि क्या इनके रिगार्डिंग इश्यूज है, कितना वो स्प्रेड करने की क्षमता रखते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर आपके डिफरेंट डिफरेंट एक्सपर्ट्स हो गया, ठीक है, इंक्लूडिंग आपकी गवर्नमेंट, अकेडमिया, प्राइवेट सेक्टर और बाकी जगह से भी यहाँ पे हमें एक्सपर्ट्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। तो इससे पहले कि कहीं ना कहीं वो पेंडेमिक बने या एपिडेमिक बने तो हम उसको यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर डिफरेंट एरियाज ऑफ वर्क हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ बात करी है फंडिंग की कि कहीं ना कहीं जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको हम अच्छे से फंड कर पाएँ, ठीक है। ग्लोबल पार्टनर्स फोरम हो गया ताकि डिफरेंट जो पार्टनर्स हैं, चाहे एकेडमिया हो गया, प्राइवेट सेक्टर हो गया, वो साथ में आए, गवर्नमेंट सेक्टर साथ में आए, अलग अलग कम्युनिटीज़ को साथ में आने की बात है और साउथ साउथ एक्सचेंज की यहाँ पे बातें करी गई हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे विद रिगार्ड्स टू IPSN।
अगला हमारा टॉपिक है that is smart cities mission SCM। आप सभी ने स्मार्ट सिटीज मिशन के बारे में I am very sure बिल्कुल सुना ही होगा। तो यहाँ पर अभी गवर्नमेंट ने क्या बताया है कि जो स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत जो फंड्स थे ना, तो 90% ऑफ द फंड जो एलोकेटेड थे उनको यूटिलाइज कर लिया गया है और 73% प्रोजेक्ट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखो ये तो काफ़ी पुराना मिशन हो गया स्मार्ट सिटीज मिशन, इसको 2015 में लॉन्च किया गया था। मल्टीपल टाइम्स इसको एक्सटेंशन मिली है, ठीक है ना। तो आखिरी जो एक्सटेंशन थी वो जून 2024 तक है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगले साल तक ये जो स्मार्ट सिटीज का था मिशन हमारा वो कंप्लीट हो जाएगा। और देखो स्मार्ट का मतलब अलग-अलग तरह से है, ठीक है ना। यहाँ पर आपकी टेक्नोलॉजी का तो डेफिनेटली यूजेज है ही है, but at the same time आपको एनवायरनमेंट को कैसे क्लीन रखें, कहीं ना कहीं वहाँ के जो लोग हैं उन तक बेटर सर्विसेज कैसे पहुँचा जा पाएँ, टेक्नोलॉजी की मदद कैसे ली जा पाए, उनका ज़िंदगी को हम थोड़ा कैसे बेहतर बना पाएँ। हमारे प्रधानमंत्री जी बात करते हैं ना ईज़ ऑफ लिविंग की, तो ये सारी यहाँ पे इसके रिगार्डिंग वर्क देखने को मिल जाता है। अब एक चीज़ है इसकी फंडिंग के रिगार्डिंग हमें देखना है। अभी हमने नोटिस किया ना कि 90% जो फंड्स हैं नियरली वो यूटिलाइज कर लिए गए हैं। तो फंडिंग मैकेनिज्म एक बार समझ लेते हैं। तो फंडिंग मैकेनिज्म कुछ इस तरह से है कि साढ़े बाईस परसेंट जो फंड आता है सेंट्रल गवर्नमेंट से, साढ़े बाईस परसेंट आता है आपका स्टेट्स और अर्बन लोकल बॉडीज से, 21% की फंडिंग आती है डिफरेंट अदर मिशन से, जैसे आपका अमृत मिशन हो गया, स्वच्छ भारत मिशन हो गया, आपका हृदय हो गया, national heritage city development and augmentation योजना हो गया, डिजिटल इंडिया हो गया, skill development housing for all. तो 21% फंड यहाँ से आएगा। बाकी का जो पैसा है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से हो गया 21%, 4% कुछ लोन्स और डेट हो गया, 1% कहीं ना कहीं जो अर्बन लोकल बॉडीज के जो अपने सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है, एंड 8% बाकियों के सोर्सेज से आएगा। तो इस तरह से कहीं ना कहीं 100% यहाँ पे फंडिंग हमें देखने को मिल जाती है। और एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, आप देख ही पा रहे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी पैसा आ रहा है और स्टेट गवर्नमेंट से भी आ रहा है। तो 100 सिटीज को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया था जिनको हम टू स्टेज कॉम्पिटिशन के थ्रू यहाँ पे स्मार्ट सिटीज की तरह डेवलप करेंगे। अब इसके लिए कौन सी मिनिस्ट्री है, तो आपकी ministry of housing and urban affairs जो है वो यहाँ पे इसकी नोडल मिनिस्ट्री है, और कहीं ना कहीं उसी के जो सेक्रेटरी हैं, एक कमेटी के सेक्रेटरी हैं और ministry of housing and urban affairs के, वही इसकी इम्प्लीमेंटेशन को यहाँ पे अकॉर्डिंगली चेक करते रहते हैं कि कितना काम हो गया। तो रियल टाइम मॉनिटरिंग यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए ना हर स्मार्ट सिटी के लिए एक एसपीवी भी बनाई गई है, that is special purpose vehicle, जो कि हर चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। सर जैसे कि, कि कैसे उसकी प्लानिंग कैसे होगी, कब फंड रिलीज करने हैं, कैसे फंड रिलीज करने हैं, क्या चीज़ अप्रूव करनी है, कैसे कैसे प्लान होगा, ये सारे काम कौन करेगा। एक हर सिटी के लिए एक अलग से एंटिटी बनाई गई है, that is the special purpose vehicle. साथ में ही स्मार्ट सिटी एडवाइजरी फोरम भी हमें देखने को मिलता है, जिसको एस्टेब्लिश किया गया है ताकि डिफरेंट स्टेक होल्डर्स के बीच में कोलेबोरेशन इंश्योर किया जा पाए। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं हमें with regards to smart city mission. तो I hope आपको आज के टॉपिक अच्छे से समझ आए होंगे। अब उसी के बेसिस के ऊपर मैंने आपको ये 5 क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है ना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो मैंने आपको ऑलरेडी दे ही दिया है पॉलिटी के रिगार्डिंग। तो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर मुझे आप नीचे कमेंट्स में बताओगे कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। एंड जो कल मैंने आपको क्वेश्चन दिए थे क्विकली आपको मैं उनका भी एक बार आंसर बता देता हूँ। पहली बात हो रही है परख के रिगार्डिंग। देखो परख हमने कल पढ़ा था बिल्कुल, तो एजुकेशन के रिगार्डिंग था, बट क्या यहाँ पे ऐसी बातें थी कि global parameters of attainment and standards, क्या ये बातें थी इसकी? The answer is false. देखो इसका दरअसल में जो काम था ना कि हमारे अलग-अलग स्कूल बोर्ड्स हमें देखने को मिलते हैं, उनके अंदर हम कैसे यूनिफॉर्मिटी लेकर आ पाएँ, ठीक है ना। तो इंडिया का ये क्या था, एक तरह से नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर की तरह काम करता है, तो इस वजह से पहली स्टेटमेंट हमारी फॉल्स हो जाएगी। दूसरा बात करता है एफ आई पी आई सी के बारे में, right, forum for India Pacific Island cooperation. क्या इसकी जो पहली मीटिंग थी वो हमारे प्रधानमंत्री जी ने होस्ट करी थी इंडिया के अंदर? देखो आखिरी बात में आके गलत कर दिया इसने। दरअसल में अगर आप नोटिस करोगे ना, 2014 में इसकी पहली मीटिंग देखने को मिली थी, कहाँ पर मिली थी? वो फिजी के अंदर देखने को मिली थी। होस्ट डेफिनेटली हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया था, पर वो फिजी में थी। तीसरी बात कर रहा है स्टोरेज ऑफ ई सिगरेट्स। देखो थोड़ा सा स्टेटमेंट ना थोड़ा गलत बन गया। दरअसल मैं आपको बताता हूँ कि होता क्या है ना कि जो भी बाकी जो ऑफेंसेस होते हैं वहां पर फाइन 1 लाख का ही होता है और इम्प्रिजनमेंट 1 साल की होती है। पर जब स्टोरेज की बात आती है ना तो उस केस में 50,000 का फाइन देखने को मिल जाता है और या फिर 6 मंथ तक की इम्प्रिजनमेंट। तो इस वजह से तीसरा स्टेटमेंट आपको यहाँ पे थोड़ा फॉल्स देखने को मिलेगा। थोड़ा सा ना स्टेटमेंट को और बेहतर फ्रेम किया जा सकता था। चौथी बात हम बात करें पोर्ट मोरेस्बी की, क्या ये फिजी की कैपिटल सिटी है? नहीं, ये बात हो रही है किसकी? पीएनजी की, ठीक है। पांचवी स्टेटमेंट आईएनएस सिंधु रत्ना, क्या ये डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है of Kilo class of Russian origin? ये बात यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, तो ये पांचवी स्टेटमेंट हमारी हो जाएगी यहाँ पे ट्रू। आई होप आपको समझ आई होंगी। इसी तरह से इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस का आंसर एंड ये पीवाईक्यू था, इनका भी आप मुझे नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else पे जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप आपको आज का सेशन अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। This it for this video. Good bye and good luck.